और चोटे जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो और अपने धाई किलो के हाथ से बेल आइकन को क्लिक कर दो ताकि सबसे पहले सबसे पहले आपको मिली सके हमारी वीडियो कुछ दिन पहले जब नेट्फिक्स पे सेकरेट गेम्स रिलीज हुई थी तो ये काफी चर्चा में आ गया था जो मसाला लोग ढूंडते हैं वो अब उनको वेब सीरीज पर मिलने लगा है सायद यही रिजन है कि लोग अब वेब सीरीज में काफी इंट्रेस्ट लेने लगे हैं इसमें सेंसर बोट की कोई जंजट नहीं होती है इसलिए इसमें हमें सेक सीन और गाली गलोज को खुब अच्छे से परोसा जाता है सेक्रेट गेम्स के तहलका मचाने के बाद मिरजापूर ने भी खूब सुर्कियां बटोरी अब मानो लोग ऐसी सीरीज को ढूणने में लग गये हैं मतलब इसमें इंट्रेस्टेड होने लगे हैं आजकल वेब सीरीज के डायलोग्स और मेम्स इंटरनेट पर खूब हैरल हो रहे हैं नेट्फिक्स और अमेजन प्राइम के आये इस सीरीज से माहोल बहुत गर्मा गर्मी में हैं आजकल लोग कहीं भी हो बस वेब सीरीज की चर्चा करते हैं और अब तो काफी बॉल्यूड एक्टर्स भी इसमें हिस्सा लेने लगे हैं और इससे सीरीज का मजा और भी दुगना हो गया है तो मैं आपको आज बताने वाला हूँ सेक्रेट गेम्स और मिर्जापूर के अलावा ऐसी कौन-कौन सी सीरीज है जो आपको देखनी चाहिए हेलो फ्रेंट्स आप देख रहे हैं मूवी फिल्टर तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो शुरू करने से पहले नेट्क्लिक्स की सेक्रेट गेम्स की सैफली खान नवाजुद्दिन सिद्धिकी राधिका आप्टे इसमें मुख भुमिका में है इस सीरीज को इंडिया में ही नहीं बलकि विदेशों में भी खूब पसंद किया गया सेक्रेट गेम्स को डैरेट किया अनुराक कस्चप और विक्रमादित मटवाने और इस सीरीज ने वाकई में तालका मचा दिया मानु कुकु का जादू चल गया जल्दी हमें इसकी दूसरी सीजन देखने को मिलेगी और इसका इंतिजार हम सभी बेशवरी से कर रहे है इसके बाद दूसरे नम्मर पर है Amazon Prime की मिरजापूर जिसने सच में वेब सीरीज का ट्रेंड ही ला दिया इसका डैलोग काफी चर्चाओं में है इसमें थे अलीफजल, विक्रांत मासी, डेवेंदू सर्मा और पंकर्च तिरपाठी इस सीरीज का भी दूसरा सीजन आने वाला है अगर आप इस सीरीज के वारे में अच्छे से जानना चाहते है तो आप मेरे पिछले वीडियो को देख सकते है मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा इसके बाद तिसरे नमबर पर है अमेजन प्राइम की एक और हिट सीरीज ब्रेद जिसमें आर माधवन और अमीत साथ मुख भूमिका में थे ये एक सैकलोजिकल ड्रामा सीरीज है जिसमें एक सधारन आदमी असधारन सिच्वेशन को जहलता है वहीं अमीत साथ एक क्राइम ब्रांच ओफिसर है दोनों का एक्टिंग काफी जवरदस्त है इस सीरीज की स्टोरी आपको बांध कर रखती है और इसको डारेक्ट किये थे मयंग सर्मा इसके बाद चौते नमबर पर है नेट्फिक्स की लस्ट स्टोरीज इसको चार डारेक्टर ने मिलकर डारेक्ट किया है और चारो डारेक्टर की अलग-लग स्टोरी और अलग-लग स्टार कास्ट हुई है ये सिरीज कायरा अद्मानी के वैरल हुई सेक्सिन के वज़े से काफी चर्चाओं में रहा था वासना पर अधारित ये सिरीज काफी सुर्कियों में रही थी ठीक उसी तरह पाँचवे नम्मर पर हैं अल्ट वाला जी की गंधी बात अगर आपको वासना पर अधारित स्रीज देखना पसंद है तो ये स्रीज आपको बहुत पसंद आएगा इस स्रीज की स्टोरी राधा कृष्ण परकासन की एक बूक गंदी बात से ली गई है इसके बाद छटे नम्मर पर हैं अमेजन प्राइम की इंसाइड एज ये एकसल इंटर्टेन्मेंट द्वारा बनाएगी पहली वेब स्रीज थी और इसने भी काफी सुर्कियां बटोरी थी इसमें विवेक ओवराय और रिचा चड़ा मुख भूमिका में थे इसकी कहानी D20 किरकेट के इद्र गिद्र घूमती है जिसमें रिचा एक टीम की मालकिन रहती है और इसको डिरेक्ट कियें मिर्जापूर के डिरेक्टर करन अनसुमन और गुर्मित सींग ठीक उसी तरह साथवे नम्मर पर हैं नेट्पलिक्स की घोल ये एक होरर स्टोरी है घोल का मतलब पिचास होता है ये आरवी की परीकथा पर अधारित है जिसमें रादिका अप्टे महस बलराज और मानब कॉल मुख्य भूमिका में है इसको डिरेक्ट किये थे पैट्रिक ग्राहम ये तीन एपिसोट की सिरीज है अगर आप होरर स्टोरी देखना पसंद करते हैं तो ये आपके लिए एक अच्छी ओप्सन है इसके बाद आठवे नम्मर पर है अल्ट वाला जी की बोस टेड अलाइव नेता जी सुहासचंद्र बोस के जीवन पर अधारित है ये सिरीज इसमें सुहासचंद्र बोस के रोल में है राजकुमार राओ और इसको डिरेक्ट किये है पुलकित ये सिरीज आपको वो सारी रहसमे बाते बताती है जो आप सुहासचंद्र बोस के बारे में जानना चाहते हैं तो आप ये सिरीज भी देख सकते हैं ठीक उसी तरह 90 नमबर पर हैं अल्ट बाला जी की broken but beautiful अगर आप love story देखना पसंद करते हैं तो आप इसको देख सकते हैं इसमें विकरांद वासी, हरलीन सेठी और जतिन गुलाटी मुख भुमेका में हैं ये एक ऐसे इंसान की story है जिसमें उसकी बीवी की date हो जाती है बट उ उसको अपनी बीवी नजर आती है, overall उसकी story अच्छी है और आप इसको एक बार देख सकते हैं इस लिस्ट में आखरी यानि दसवे नमबर पर हैं अल्ट बाला जी की अपरन सब का कटेगा अरुनोदय सिंग, नीधी सिंग, माही गील और वरुन बदोला इसमें मुख भुम इस सीरीज का रिव्यू आप मेरे पिछले वीडियो में देख सकते हैं, लिंक में डिस्क्रिप्सन में डाल लोगा, तो कैसा लगा आपको ये वीडियो प्लीज कमेंट में बताईएगा, और इन दस सीरीज में से सबसे बेस्ट कौन सा है, ये भी आप हमें कमेंट में ताकि मैं फ्यूचर में आपके लिए और वी अच्छे अच्छे वीडियोज ला सकूँ थैंक यू